Hello friends, welcome to VDV Education Point. और आज हम करेंगे intellectual, physical and multiple disabilities, causes and prevention of disabilities. Friends, ये जो टॉपिक है आपके बीएड एग्जाम में, एमएड एग्जाम में और साथ ही साथ एमए एजुकेशन और जेबीटी के एग्जाम में बहुत ज़्यादा काम आता है। और इसके अलावा नेट एजुकेशन की जो प्रिपरेशन करें, इसका कोड जीरो नाइन है, उनके लिए ये वीडियो स्पेशल बनाई गई है। और हम इस वीडियो के अंदर ये भी बताएंगे कि इसके अंदर कौन सी, कौन सा जो टॉपिक है, कौन सी जो लाइन है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और किस तरह के क्वेश्चन जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमने यहाँ पे disability ली कि फोर जो कॉमन type ऑफ disability होती है। disability का आपको पता होगा कि किसी व्यक्ति की ऐसी एबिलिटी कि मतलब वो नॉर्मल बच्चे की तरह बिहेव नहीं कर सकता है, नॉर्मल आदमी की तरह बिहेव नहीं कर सकता। बट आज के टाइम में जो disability होती है उसको disability की बजाय डिफरेंट एबिलिटी नाम दिया गया है। इनकी उसके अंदर डिफरेंट type की एबिलिटी है, वो डिफरेंट type के काम कर सकता है, बट वो नॉर्मल आदमी की तरह व्यवहार नहीं कर सकता। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले है Hearing Disability. Hearing disability क्या होती है? एक ऐसी इम्पायरमेंट होती है जिससे कि व्यक्ति जो है कान से सुन नहीं सकता या फिर उसके जो उसको जो सुनाई देता है और उसका जो ब्रेन है उसके अकॉर्डिंग वो फंक्शनिंग नहीं करता। जि, जितना उसको सुनाई देता है उसके अकॉर्डिंग वो फंक्शनिंग उसका ब्रेन नहीं करता। तो वो किस कैटेगरी में आते हैं? Hearing disabilities. Learning cognitive disability होती है। लर्निंग और Cognitive disability एक ही होती है। लर्निंग यानी कि अगर किसी को लर्न करने में, पढ़ने में, लिखने में कोई डिफिकल्टी होती है। मोटर disability क्या होती है? मोटर disability होती है कि जैसे हम अपने हाथ पैर के जो मूवमेंट है वो ठीक से नहीं कर पाते हैं, अपना जो शरीर है उसकी मूवमेंट नहीं कर पाते हैं। यानी कि ये जो भी व्यक्ति जिसके अंदर ये मोटर disability होती है उसके हाथ पैर या शरीर के किसी ना किसी पार्ट के अंदर को मूवमेंट करने में प्रॉब्लम आती है। आगे आती है विजुअल disability. विजुअल disability क्या होती है कि किसी को देखने में प्रॉब्लम होती है, कोई किसी को कम दूरी से दिखाई नहीं देता, किसी को ज्यादा दूर से दिखाई नहीं देता, किसी को बिल्कुल भी दिखाई नहीं देता। तो इस type की जो disability आती है विजुअल डिसेबिलिटीज के अंदर। इसके अलावा अब हम यहाँ पे इंटेलेक्चुअल, फिजिकल और मल्टीपल disability को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम लेते हैं intellectual disability. इंटेलेक्चुअल जो disability होती है वो क्या होती है? इंटेलेक्चुअल जो disability होती है वो एज जो है अठारह तक की एज के अंदर ही पाई जाती है, यानी कि जीरो से अठारह तक की एज में ये ओरिजिनेट हो जाती है। और इसको कभी-कभी मेंटल रिटार्डेशन भी कहते हैं। और ये हमारे India के अंदर टू से थ्री परसेंट जो जनरल पॉपुलेशन का हिस्सा है वो इससे इफेक्ट होता है। यानी कि जो जनरल पॉपुलेशन है, टोटल पॉपुलेशन, उसका टू से थ्री परसेंट जो है इंटेलेक्चुअल डिसेबल्ड पाया जाता है। और ये एक ऐसी कंडीशन होती है जो ब्रेन के ऊपर इफेक्ट डालती है। जैसे जो बच्चा है उसकी रीजनिंग की जो एबिलिटी है, लर्निंग एबिलिटी है, प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी है, वो बहुत ही लो होती है या फिर वो स्लो होती है। इन फील्ड के अंदर वो जैसे रीजनिंग, लर्निंग, प्रॉब्लम सॉल्विंग में वो ठीक से परफॉर्म नहीं कर पाता। तो फ्रेंड्स, नेट के एग्जाम में कई बार ये चीजें पूछ ली जाती है कि इंटेलेक्चुअल जो disability वाला बच्चा होता है वो कौन सी चीज नहीं कर पाता। तो ऑप्शन में हो सकता है रीजनिंग, लर्निंग, प्रॉब्लम सॉल्विंग और अदर ऑप्शन भी हो सकते हैं।
तो यहाँ से इसको ध्यान में रखने की जरूरत है। दूसरा जो क्वेश्चन अराइज होता है वो कि इंटेलेक्चुअल जो disability होती है वो किस एज तक की उसमें पाई जाती है, कि ये जो intellectual disability है किस एज तक पाई जाती है। तो ये क्या है, 0 से 18 तक जो है ये ओरिजिनेट हो जाती है। और उसके बाद इसमें ये भी पूछा जा सकता है कि India के अंदर टोटल पॉपुलेशन का जो कितना परसेंट है जो इंटेलेक्चुअल डिसेबल्ड है, तो ये क्या है, 2 से 3% अप्रोक्सीमेटली, ठीक है। तो ये जो होती है intellectual disability, इसका कॉज क्या होता है, बर्थ से भी हो सकती है, ड्यूरिंग बर्थ भी हो सकती है, या फिर चाइल्डहुड के किसी भी चाइल्डहुड के जो ईयर्स होते हैं हमारे उसके अंदर भी ये हो सकती है। जो intellectual disability होती है उसके 3 मेन कारण होते हैं, Down syndrome, fetal alcohol spectrum disorder और फ्रेगल एक्स सिंड्रोम। इसके 4 लेवल होते हैं intellectual disability के, ये भी कई बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। हम बाद में एक वीडियो बनाएंगे जब हमारा पूरा इंक्लूसिव एजुकेशन टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। ये यूनिट 10 है एजुकेशन 09 जिसका कोड है उसकी। तो हम इसके अंदर ऑब्जेक्टिव type क्वेश्चन भी लेकर आएंगे और इसके अंदर हम डिस्कस कर रहे थे 4 लेवल होते हैं intellectual disability के, माइल्ड, मॉडरेट, सेवियर और प्रोफाउंड। जो माइल्ड जो disability होती है उसका आईक्यू लेवल 50 से 69% तक होता है, मॉडरेट के अंदर आईक्यू लेवल 35 से 49 तक होता है और सेवियर के अंदर जो आईक्यू होता है वो 20 से 34 और प्रोफाउंड जिसकी होती है वो इसका आईक्यू लेवल 19 से नीचे होता है। यानी कि जो प्रोफाउंड होती है वो जिस बंदे को इस तरह की intellectual disability है वो तो कुछ भी काम नहीं कर पाता, ना वो किसी की चीजें अंडरस्टैंड कर पाता है, ना वो किसी भी चीज को कर पाता है, ना वो खुद के उसके जो डेली लाइफ के जो काम होते हैं वो भी नहीं कर पाता। एग्जाम्पल इसके क्या है, इस type की जो disability होती है जैसे सेरेब्रल, सेरेब्रल पाल्सी है, स्पीच और लैंग्वेज प्रॉब्लम उस बच्चे को होती है। जो साइन और सिंबल है intellectual disability का वो क्या है कि ये जो disability होती है आपको पहले ही बताया था कि ड्यूरिंग चाइल्डहुड भी हो सकती है, बाय बर्थ भी हो सकती है और ड्यूरिंग बर्थ भी हो सकती है। तो एक ऐसी मेंटल एबिलिटी होती है जिसके अंदर बच्चे के अंदर सोशल स्किल नहीं होती है बिल्कुल भी, और वो डेली लिविंग के जो एक्टिविटी है, जो डेली लिविंग के जो वर्क है वो अपने जो एज ग्रुप के जो बच्चे हैं उनके अकॉर्डिंग, उनके कंपेरिजन के अकॉर्डिंग वो नहीं कर पाता। तो इस type की जो disability होती है उसके अंदर कुछ साइन होते हैं जैसे डिले रीचिंग और failure to achieve milestones in motor skill development, जैसे उसका जो बैठना, उठना, दौड़ना, भागना, ये जो चीजें हैं वो बहुत ही लॉन्ग टाइम में करता है, नॉर्मल बच्चे की कंपैरिजन में बहुत ज्यादा टाइम लेता है या फिर वो कर ही नहीं पाता। और उसकी जो लर्निंग होती है वो बहुत ही स्लो होती है, वो बोलता भी बहुत स्लो है और ऐसी ऐसी डिफिकल्टी जो है उसको फेस करनी पड़ती है कि उसको बोलने के लिए, चलने के लिए किसी सहारे की जरूरत होती है, यानी कि बोलता है तो किसी के इशारों के से उसको समझाना पड़ता है और चलाने के लिए उसको किसी ना किसी इंस्ट्रूमेंट की या किसी फैमिली मेंबर की जरूरत होती है। सेल्फ हेल्प और सेल्फ केयर स्किल भी जो है इनके अंदर, ये अभी हम इससे पिछले वाला जो टॉपिक डिस्कस किया है, इससे पिछले वाली जो लाइन में हमने डिस्कस किया है कि सेल्फ हेल्प खुद की हेल्प करने में भी डिफिकल्ट हो जाते हैं। सेल्फ केयर के स्किल जैसे उनको कैसे ड्रेस पहननी है, कैसे अपने आप को कैसे नहाना है, कैसे दू-, दूध पीना है, खाना खाना है, ये सारी चीजें भी वो नहीं कर पाते। और प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी तो उनकी बहुत ही वीक होती है। बिहेवियरल और सोशल प्रॉब्लम्स भी होती है। सोसाइटी के अंदर वो किसी से बात नहीं कर पाते, सोसाइटी का सामना नहीं कर पाते, सोसाइटी के अंदर जैसे नॉर्मल बच्चे रहते वैसे नहीं रह पाते और उनका बिहेवियर जो है वो अजीब सा हो जाता है। कुछ बच्चे जो थोड़ा बहुत समझ पाते हैं और उनको ये लगने लग जाता है कि ना मैं तो मतलब सोसाइटी के दूसरे जो बच्चे हैं उनसे नॉर्मल नहीं हूँ, उनकी तरह नॉर्मल नहीं हूँ, मेरे अंदर तो कुछ प्रॉब्लम है, तो वो एक उदासीनता की भावना उनके अंदर आती है और एग्रेसिव से हो जाते हैं वो। और इंटेलेक्चुअली ग्रो करने में वो फेलियर रहते हैं, यानी कि वो उनका कंटिन्यूस जो है डेवलपमेंट नहीं हो पाता और उनको स्कूल में रखने में भी प्रॉब्लम आती है और नई सिचुएशन के अकॉर्डिंग अपने आप को एडजस्ट भी नहीं कर पाते और सोशल रूल्स को भी फॉलो नहीं कर पाते। और इंटेलेक्चुअल जो प्रॉब्लम होती है उनको मेजर किया जा सकता है एक टेस्ट के द्वारा। तो और जो मेन सिम्टम्स होता है इनका थिंकिंग और अंडरस्टैंडिंग का होता है कि ये थिंक नहीं कर पाते और अंडरस्टैंड नहीं कर पाते। और स्पेशल एजुकेशन के द्वारा जो बिहेवियरल थेरेपी है वो इस तरह के व्यक्ति की जो है हेल्प कर सकती है और वो अपनी लाइफ को अच्छी तरह से जी सकते हैं। अब आगे बात करते हैं mental disability की। mental disability क्या होती है? mental disability भी इस तरह की intellectual disability ही होती है, जैसे कि उनको मेमोरी और लर्निंग में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होती है। जो mental disability है उसका एग्जाम्पल क्या है? ऑटिज्म है, ट्रोमेटिक ब्रेन इंजुरी है। तो उसके बाद आती है physical disability. Physical disability क्या होती है कि एक व्यक्ति जो है ठीक से फंक्शनिंग नहीं कर पाता, चल नहीं पाता, इधर उधर नहीं जा पाता, तो वो क्या होती है? physical disability होती है। जैसे वो अपनी डेली लाइफ के जो काम होते हैं वो भी नहीं कर पाता, तो ऐसी जो disability जो है बहुत सारी लिमिटेशंस होती हैं और उन यानी कि उनको मूव करने में भी, मूवमेंट करने में भी बहुत प्रॉब्लम आती है। इस type के जो एग्जाम्पल disability के जैसे लॉस ऑफ लिम्ब है, स्पाइनल कॉर्ड इंजरी है, आर्थरिटिक है। और फिजिक, physical disability के अंदर साथ ही जो सेरेब्रल पाल्सी होती है, स्पाइनल कॉर्ड इंजरी, ये सारी की सारी आती है। तो इस type की जो disability है ये यहाँ पे आगे भी एक्सप्लेन की गई है कि जो है एपिलेप्सी है, सेरेब्रल पाल्सी है, स्पाइना बाइफिडा है, ये सारी की सारी क्या है इसी कैटेगरी में आती है कि जो तरह से की बीमारियों से जो ग्रस्त होते हैं वो physical disability वाले पर्सन के अंदर काउंट होते हैं या physical disability वाले बच्चों के अंदर काउंट किए जाते हैं। और prevention एक्टिविटी क्या है physical disability के लिए? जैसे उनको रेगुलर मेडिकल केयर दी जानी चाहिए, या फिर वो स्मोकिंग ना करें, अल्कोहल ना करें, कैफीन जो है ये इस ऐसी चीजें अल्कोहल और कैफीन का सेवन ना करें। और उनको बैलेंस्ड डाइट दी जाए कि उनको जो खाने पीने में जो चीजें हैं वो अकॉर्डिंग टू, जैसे उनको जितनी प्रोटीन चाहिए, जितना उनको विटामिन चाहिए उसके अकॉर्डिंग दी जाए। और उनको उनका जो बॉडी का वेट है वो ज्यादा ना बढ़ने दिया जाए, उनकी, उनकी हाइट और उनकी एज के अकॉर्डिंग जो बॉडी का वेट है वो अप्रोप्रिएट रहना जरूरी है। और रेगुलर जो फिजिकल एक्सरसाइज है वो करवाई जाए disability के अकॉर्डिंग। तो अब आइए बात करते हैं मल्टीपल disability की। मल्टीपल disability क्या होती है? जैसे कि नाम से पता चलता है टू या टू से ज्यादा अगर disability है तो वो क्या होती है? मल्टीपल disability. उसके अंदर physical disability भी आ सकती है, mental disability भी आ सकती है और intellectual disability भी आ सकती है। जैसे मल्टीपल disability का एग्जाम्पल है intellectual disability प्लस ब्लाइंडनेस है तो वो क्या होगा? मल्टीपल disability की कैटेगरी में आएगा। मेंटल रिटार्डेशन और जो ऑर्थोपेडिक इंपायरमेंट है ये भी इसी की कैटेगरी में आते हैं कि जैसे इनको दो तरह की disability है। उसके बाद सिवियर मल्टीपल इंपायरमेंट होती है। कुछ जो स्टूडेंट होते हैं उनको सेवियर मल्टीपल इंपायरमेंट होती है, यानी कि मोर देन वन disability उनको होती है।
जैसे उनको Cognitive disability है, फिजिकल है, फंक्शनिंग एबिलिटी वो नहीं कर पाते हैं, तो इस type की जो disability होती है वो सीवियर मल्टीपल इम्पायरमेंट के कैटेगरी में आती है। और इस तरह के जो व्यक्ति होते हैं, जो डेली लिविंग एक्टिविटी जो उनकी होती है वो किसी ना किसी के सपोर्ट से हो पाती है या फिर वो खुद की हेल्प नहीं कर पाते। तो ये एक, अ, डेफिनेशन दी गई है disability एजुकेशन एक्ट के द्वारा, जिसके अंदर, और कई बार इसकी फुल फॉर्म पूछ ली जाती है कि आई डी ई ए, वैसे तो ये एक नेटवर्क बता आइडिया, बट इसके अंदर इंडिविजुअल विद disability एजुकेशन एक्ट है ये, जिसके अंदर मल्टी disability की डेफिनेशन दी गई है कि इस type की जो इम्पायरमेंट होती है वो कॉम्बिनेशन होती है कि कई type की disabilities का। तो इसके अंदर जो है कई type की disability शामिल होती हैं और या कॉम्बिनेशन होती है, बट इसके अंदर जो डिफ ब्लाइंडनेस है, यानी कि जो बहरे हैं और जो अंधे हैं उनको शामिल नहीं किया गया है, ये स्पेशली इसके अंदर मेंशन किया गया है। तो दूसरे शब्दों में कह सकते हैं कि इस type के जो बच्चे हैं, जो स्पेशल नीड्स वाले बच्चे हैं, उनको कैटेगराइज किया जाता है मल्टीपल disability के अंदर। तो उनको क्या होती है, मोर देन वन disability होती है, जैसा कि हमने अभी अभी डिस्कस किया था। तो इसके अंदर क्या है, डिफनेस और ब्लाइंडनेस को शामिल इसने नहीं किया है। कई बार एग्जाम में ये भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि मल्टीपल disability के अंदर कौन सी कैटेगरी के बच्चे नहीं आते। तो ये बात आप यहाँ से इसको नोट कर लेना कि जो डिफनेस और ब्लाइंडनेस है उसका जो कॉम्बिनेशन है उसको आइडिया के अंडर नहीं रखा गया है। कॉजेज क्या होते हैं मल्टीपल disability के, जैसे लैक ऑफ ऑक्सीजन है, बर्थ के टाइम पे जब बच्चे को ऑक्सीजन नहीं मिल पाती है, या फिर डिफिकल्टी होती है बर्थ के अंदर, या फिर पहले बर्थ हो जाता है, या फिर कोई और प्रॉब्लम हो जाती है जैसे जेनेटिक डिसऑर्डर है, या फिर इन्फेक्शन हो जाता है, या पुअर डेवलपमेंट होता है ब्रेन का, स्पाइनल कॉर्ड का, और इंजरी हो जाती है, या कोई जैसे उनकी मम्मा का या जो बर्थ देने वाली जो औरत है उसका एक्सीडेंट हो जाता है। तो इस तरह से मल्टीपल disability जो बच्चे के अंदर आती है। यहाँ पे मल्टीपल disabilities के कुछ एग्जाम्पल हैं, जैसे ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर है, हियरिंग इंपायरमेंट है, डिफनेस है, intellectual disability है, ऑर्थोपेडिक इंपायरमेंट है, हेल्थ इंपायरमेंट है। ये सारी की सारी क्या है, मल्टीपल disability की कैटेगरी के अंदर आती हैं। अब हम बताएंगे कि किस तरह से इन disabilities को हम इम्प्रूव कर सकते हैं या प्रिवेंट कर सकते हैं कि इस तरह की disability ना आए। इसके लिए तीन लेवल होते हैं, प्राइमरी prevention, सेकेंडरी prevention और टेरिटरी prevention. कई बार एग्जाम में ये भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि disability को प्रिवेंट करने के लिए कौन से तीन लेवल है या कौन से मतलब लेवल पूछ लिए जाते हैं और एक्स्ट्रा एक और लेवल इसके अंदर मिक्स कर दिया जाता है, तो आपको उनमें से छांटने होते हैं कि कौन सा सही है। तो प्राइमरी prevention के अंदर क्या होता है कि जैसे डिजीज या disability किसी के अंदर आती है तो उसको जब वो डिफिकल्टी आती है उसी, उसी टाइम पे उसको पहचान लिया जाना, उसको रिमूव करने की कोशिश करना। सेकेंडरी के अंदर क्या आता है, उसकी disability जो होती है कुछ प्रोग्रेस के अंदर होती है और उसको कुछ कॉम्प्लिकेशंस होती हैं, तो उसके लिए जो है उसको किसी डॉक्टर के पास ट्रीटमेंट के लिए लेकर जाना, उसको कहीं से जो है मेडिकल हेल्प प्रोवाइड करवाना। जो टेरिटरी prevention है उसके अंदर आता है कि इसके अंदर जो सारी की सारी जो disability होती है, सारे के सारे जो मेजर हैं वो अवेलेबल होते हैं उन disabilities को रिमूव करने के लिए। उनको डॉक्टरी हेल्प दी जाती है, उनको रिहेबिलिटेशन सेंटर भी भेज दिया जाता है, उनकी सारी की सारी तरह की जो हेल्प होती है, फिजिकल है, साइकोलॉजिकल है, वोकेशनल है, उसको मेजर करके उसको उसी के अकॉर्डिंग जो है एजुकेशन दी जाती है, या फिर उसको डेली लाइफ जो डेली रूटीन है उसको करने के लिए जो टास्क है वो उसको सिखाए जाते हैं।
ताकि वो अपने जो है इस disability के साथ अपनी लाइफ को जी सके। तो इस तरह से ये प्रिवेंटिव मेजर हैं जिनको यहाँ पे डिस्कस किया है हमने। कुछ जो disability होती है उनको हम इस तरह से भी प्रिवेंट कर सकते हैं, जैसे प्रेगनेंसी के टाइम पे जो मदर होती है उसकी देखभाल अच्छे से करना, बच्चे का जो बर्थ है वो अच्छे से करवाना, और कोई भी जो प्रॉब्लम होती है बर्थ के टाइम पे उन चीजों को हम केयर करके इन चीजों को रोक सकते हैं। जो जनरल प्रिवेंटिव मेजर है disability के, मतलब यानी कि जर्नल वे से हम कैसे रोक सकते हैं, तो जो मैरिज होती है वो क्लोज ब्लड रिलेशन में नहीं करनी चाहिए। जैसे कि अंकल है, आंटी है, भतीजी है या कजन है, इस तरह की जो मैरिज होती हैं उनमें जो है हेरिडिटरी डिसऑर्डर होने का खतरा होता है। तो अगर हम इस तरह की मैरिज नहीं करेंगे तो ये इस तरह के डिसऑर्डर नहीं आएंगे, इस तरह की disabilities बच्चों के अंदर नहीं आएंगे। ये भी कहते हैं कि एक ही गोत्र के अंदर, कहते हैं एक ही गोत्र के अंदर शादी करने से भी जो है ये डिफिकल्टी और ये जो डिसऑर्डर है वो पैदा होते हैं। तो इसलिए क्या है, पहले वाले जो लोग थे, हमारे जो वेदों ग्रंथों में कहा गया है कि जो पहले वाले लोग थे वो इसलिए अपने गोत्र को छोड़कर दूसरे गोत्र में शादी करते थे। Avoid pregnancy before age of 18 year, यानी कि 18 ईयर से पहले प्रेगनेंसी को अवॉइड किया जाना चाहिए। यानी कि लड़कियों की जो शादी की एज है वो इसीलिए तो 18 वर्ष रखी गई है क्योंकि उस टाइम तक वो मैच्योर नहीं होती और वो बच्चा पैदा करने के लिए एबल भी नहीं होती। तो इसीलिए जो प्रेगनेंसी की जो एज है वो 18 से 35 यानी कि 18 से 35 तक की एज होनी चाहिए कि उनका जो बच्चा है वो 18 से 35 साल की उम्र में ही होना चाहिए। और जब प्रेगनेंसी होती है तो डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए कि बर्थ के टाइम पे जो है आपको डॉक्टर से कंसल्ट करने की बजाय बर्थ से पहले ही आपको डॉक्टर से कंसल्ट कर लेना चाहिए। और आपको जो है प्रेगनेंसी के अंदर ज्यादा वेट नहीं उठाना चाहिए। और साथ ही जो प्रेगनेंसी आपकी पहले ऑपरेशन से हो रखी है, आपके कितने मिसकैरेज हो चुके हैं या आपको कंसीव करने में प्रॉब्लम आ रही है, जो भी प्रॉब्लम है आपको वो आपको अपने डॉक्टर को बतानी चाहिए। और जो नेगेटिव ब्लड ग्रुप के लोग हैं उनको भी जैसे कंसीव करने से पहले डॉक्टर से मिलना चाहिए। डायबिटीज अगर आपको है तो भी आपको क्या है डॉक्टर से मिलना चाहिए। और प्रेगनेंसी के दौरान जो है बहुत अच्छी केयर करनी चाहिए और टाइम पे जो है बर्थ हो इसके लिए भी केयर करनी चाहिए। और अगर टाइम पे बर्थ बच्चे का नहीं हो पाता है, यानी कि जो जितने वीक या जितने मंथ बच्चे के लिए फिक्स है उससे ज्यादा हो जाते हैं तो जल्दी ही डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। और बच्चे के जो बचपन का जो टाइम होता है वो बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट टाइम होता है, तो उस टाइम पे बच्चे की बहुत ज्यादा केयर करनी चाहिए। आप इन चीजों के बारे में यानी कि जर्नल जो प्रिवेंटिव मेजर है disability के, इनके बारे में ज्यादा जानने के लिए एक हैंडबुक है पेरेंट्स फॉर ऑफ चिल्ड्रन के लिए विद disabilities को भी आप रीड कर सकते हैं। Thanks for watching friends. Video को लाइक करना, शेयर करना और VDV Education Point को सब्सक्राइब करना न भूलें। इसके ऊपर आपको मिलेंगी फ्री एजुकेशनल वीडियो।